नमस्कार दोस्तों, GK Arjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है मिशन प्रवक्ता परीक्षा 2020 pgthistory Part-68 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपको बता दें, अगर आप लोगों को pgthistory सीरीज का इससे पिछले जो 67 वीडियो अपलोड है उसको देखना है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ प्लेलिस्ट का, उससे आप जाकर अगले पार्ट जो है उसको देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है इसमें, निम्नलिखित में से किस अभिलेख से चंद्रगुप्त मौर्य के सौराष्ट्र विजय की पुष्टि होती है? यानी किस युद्ध या किस अभिलेख से यह पता चलता है कि च-, चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है सौराष्ट्र की विजय की है? तो उस अभिलेख का नाम बताना है। चलिए तो बताते हैं, इसका अभिलेख का नाम है रुद्रदामन का जूला जूनागढ़ शिलालेख। रुद्रदामन का जूनागढ़ शिलालेख। क्वेश्चन नंबर 2 है, मध्य एशिया के प्रसिद्ध रेशम मार्ग पर किसने अधिकार प्राप्त किया? मध्य एशिया के प्रसिद्ध रेशम मार्ग पर किसने अधिकार प्राप्त किया था? अशोक, कनिष्क, मिनेंडर, हर्ष। तो इस पर अधिकार प्राप्त किया था जिसका नाम था कनिष्क। आंसर हो जाएगा बी, कनिष्क। क्वेश्चन नंबर 3 है, कथन और कारण से कथन दिया इसमें, मथुरा कला में आसौपाई दृश्य भी प्राप्त होते हैं और कारण है मथुरा के कलाकारों को गंधार कला परंपरा की जानकारी थी। तो इसमें देखिए ए तो सही है और आर भी सही है और आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो इसका आंसर होगा ए। ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है। यानी कि मथुरा में आसौपाई दृश्य प्राप्त होते थे और मथुरा के कलाकारों को गंधार कला परंपरा की जानकारी थी। क्वेश्चन नंबर 4 है, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में गोप नामक अधिकारी का क्या कार्य था? यानी गोप ये मौर्य शासन में थे जिसमें शासक का नाम था चंद्रगुप्त मौर्य, तो गोप नामक अधिकारी का क्या कार्य था? तो गोप नामक अधिकारी का कार्य था वह एक ग्राम समूह का प्रभारी था। यानी कि वह जो है गोप ग्राम समूह का प्रभारी था। क्वेश्चन नंबर 5 है, निम्नलिखित किन मौर्य स्तंभों के ऊपर सिंह शीर्ष थे? तो जो चार ऑप्शन दिए इसमें 1 2 3 4, इसमें कहाँ कहाँ पर जो है शीर्ष पर जो है सिंह थे ये बताना है। कोल्हुआ स्तंभ, लाहौरिया नंदन स्तंभ, सांची स्तंभ, सारनाथ स्तंभ।
देखिए कोलवा में भी थे, लाहौरिया नंदन में भी, सांची में भी, सारनाथ में, यानी इसमें सभी जो स्तंभ है सब पर जो है शीर्ष पर जो है सिंह थे। एक दो तीन चार इसमें सही होगा। क्वेश्चन नंबर छः है, कनिष्क के समय किस निम्नलिखित अभिलेख से विदित होता है कि उसका साम्राज्य पूर्व में चंपा तक विस्तृत था? तो कौन सा अभिलेख है? तो उस अभिलेख का नाम है राबातक अभिलेख। आंसर हो जाएगा सी, राबातक अभिलेख। क्वेश्चन नंबर सात है, प्राकृत ग्रंथ गौडहो में किसके कार्यों का वर्णन है? तो इसमें जो है यशोवर्मन के कार्यों का वर्णन है। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से किसने वर्धन राजवंश के प्रवर्तक के रूप में पुष्यभूति का उल्लेख किया है? तो किसने जो है वर्धन राजवंश के प्रवर्तक के रूप में पुष्यभूति का उल्लेख किया है? ये उल्लेख किया है हर्ष का बांसखेड़ा अभिलेख, हर्ष का बांसखेड़ा अभिलेख में। क्वेश्चन नंबर नौ है, महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक था। यानी कि महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक इसमें पूछा है। ऑप्शन है श्रीगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, घटोत्कच। तो इसमें आंसर हो जाएगा बी, चंद्रगुप्त प्रथम। यानी गुप्त शासकों में सबसे पहले जो है चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण किया था। क्वेश्चन नंबर दस है, चीनी यात्री फाह्यान के भारत यात्रा के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है पूछा है इसमें। पहला दिया है वह चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया, ये तो सही है, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था फाह्यान। बी दिया है इसमें उसका उद्देश्य बौद्ध धर्म के पवित्र स्थानों की यात्रा करना था, ये भी सही है। सी दिया इसमें वह जल मार्ग से आया था, ये भी सही है। और डी दिया है वह संपूर्ण भारत का भ्रमण कर वापस अपने देश स्थल मार्ग से गया था, ये इसमें गलत है, यानी कि इस, इसका आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, गुप्त काल में भूमि अभिलेखों को सुरक्षित रखने के लिए उत्तरदायी पदाधिकारी को जाना जाता था। यानी गुप्त काल में भूमि अभिलेखों को सुरक्षित रखने के लिए उत्तरदायी पदाधिकारी को जाना जाता था। तो उत्तरदायी पदाधिकारी को किस नाम से जाना जाता था? तो उसका जाना था करणिक। आंसर हो जाएगा बी, करणिक।
क्वेश्चन नंबर बारह है, नीचे जो है धर्मशास्त्र लेखकों एवं उनके आश्रयदाताओं के युग्म दिए गए हैं, गलत युग्म को निर्दिष्ट कीजिए। कौन सा इसमें युग्म या सुमेलित नहीं है, गलत है। बल्लाल सेन धर्मपाल ये गलत है। इसके अलावा हेमाद्री यादव महादेव ये सही है, लक्ष्मीधर वीर सिंह बुंदेला ये भी सही है, मित्र मिश्र गोविंद चंद्र गढ़वाल ये भी सही है। इसमें आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन गैंगे कोड उपाधि से सम्मानित था? तो गैंगे कोड उपाधि से सम्मानित था कौन इसमें? तो इसमें था राजेंद्र प्रथम। आंसर हो जाएगा बी, राजेंद्र प्रथम। क्वेश्चन नंबर चौदह है, किस चोल शासक ने वर्मा के शासक कयान जित्ता से स्वर्ण पत्तियों पर एक पत्र प्राप्त किया था? कयान जित्ता से स्वर्ण पत्तियों पर एक पत्र प्राप्त किया था किस चोल शासक ने, जो वर्मा के शासक से प्राप्त किया था? तो उस चोल शासक का नाम है कुलोतुंग प्रथम। आंसर हो जाएगा सी, कुलोतुंग प्रथम। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से किसने साहस के साथ वैदिक यज्ञ परंपरा का समर्थन किया और संन्यास के सिद्धांत का विरोध किया? तो ये विरोध किया था, देखिए इसमें ऑप्शन दिया है कुमारिल, रामानुज, गौड़पाद, यमुनाचार्य। इसका आंसर हो जाएगा ए, कुमारिल। तो कुमारिल ने जो है संन्यास सिद्धांत का विरोध किया था। क्वेश्चन नंबर सोलह है, पुत्रहीन व्यक्ति के मरने पर याज्ञवल्क्य ने याज्ञवल्क्य अपने उत्तराधिकार की व्यवस्था में किसे प्रथम स्थान पर रखते हैं? तो किसे प्रथम स्थान पर रखते हैं? दिया ऑप्शन पत्नी, पुत्रियां, पिता माता और भाई। तो इसमें प्रथम स्थान किसको वरीयता दिए हैं याज्ञवल्क्य ने? तो पहले वरीयता दिए इसमें पत्नी को। आंसर हो जाएगा ए, पत्नी को। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, अधिकारियों को भूमि अनुदान के माध्यम से भुगतान को मान्यता देने वाली प्रथम कृति थी। तो प्रथम कृति कौन थी जो भूमि अनुदान के माध्यम से भुगतान की मान्यता देने वाली प्रथम कृति माना जाता है? तो वो थी मनुस्मृति। आंसर हो जाएगा सी, मनुस्मृति। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित में से किस यूरोपीय वासी ने सर्वप्रथम भारत आकर अपने देश के साथ व्यापारिक संबंध स्थापित किया था? तो वे किए थे पुर्तगाली ने। आंसर हो जाएगा सी, पुर्तगाली ने। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से चोल साम्राज्य के प्रशासनिक विभागों का सही अवरोही क्रम कौन सा है? तो इसमें अवरोही क्रम बताना है कि सही अवरोही क्रम क्या है, यानी डिसेंडिंग में तो इसमें जो चोल साम्राज्य के प्रशासनिक विभाग थे, इसमें सबसे पहले था मंडलम। देखिए मंडलम दो में दिया है, वंडल मंडलम के बाद आता है वलनाडु, वलनाडु के बाद कुर्रम। तो ये विभाग थे और कुर्रम के बाद एक आएगा और विभाग उर। तो इस प्रकार इनका जो है अवरोही क्रम था। इसका आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर बीस है, चोल ग्राम शासन पद्धति के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी साधारण ग्रामों की ग्राम सभा थी? तो साधारण ग्रामों की ग्राम सभा थी ये पूछ रहा है इसमें, तो वो थी उर। आंसर हो जाएगा सी उर। तभी आपको पिछले क्वेश्चन बताए थे कि ये प्रशासनिक विभाग का बंटवारा सबसे बड़ा होता था मंडलम, उसके बाद वलनाडु, उसके बाद कुर्रम और लास्ट में उर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, कथन और कारण से दिया है, गहड़वालों के चोलों से मैत्री संबंध थे कथन में, और कारण दिया है कुलोतुंग प्रथम के अभिलेख के नीचे एक खंडित गढ़वाल अभिलेख उत्कीर्ण पाया गया है। तो इसमें देखिए ए सही है और आर भी सही है और आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी ए और आर दोनों सही है तथा ए सही व्याख्या है आर की। क्वेश्चन नंबर बाईस है, इसमें सुमेलित करने के लिए लेखकों एवं उनकी कृतियां दिया है, कौन से सुमेलित करना है इसमें। तो चलिए देखते हैं, सुब्रमण्यम भारती, उनकी कृति कौन थी? सुब्रमण्यम भारती की, तो उनकी कृति का नाम था कुइल पट्टू। क्या नाम था? कुइल पट्टू। इसके बाद भाई वीर सिंह, तो भाई वीर सिंह की कृति का नाम था मेघनाथ वध काव्य, मेघनाथ वध काव्य। इसके बाद था रविंद्रनाथ टैगोर, तो रविंद्रनाथ टैगोर की जो कृति क्या थी? तो इनकी थी गीतांजलि। आंसर हो जाएगा इसमें सी का वन, गीतांजलि। और माइकल मधुसूदन दत्त, इनकी जो कृति था जिसका नाम था राणा सूरत सिंह। इस प्रकार ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, भारत में ब्रिटिश सत्ता का प्रारंभ बक्सर के युद्ध से होता है, यह वक्तव्य किसका है? यानी किसने कहा था कि भारत में जो है ब्रिटिश सत्ता का प्रारंभ बक्सर के युद्ध से ही होता है, यह वक्तव्य किसका था? तो ये वक्तव्य था सिर स्टीफन का। यहाँ पर सर है, सिर लिखा गया इसमें, सर स्टीफन का। किसने कहा था? Sir Stephen.
क्वेश्चन नंबर चौबीस है, सत्रह सौ सत्तावन में सिराजुद्दौला ने किस जगह ब्रिटिश फैक्ट्री पर आक्रमण किया? सत्रह सौ सत्तावन में सिराजुद्दौला ने किस जगह ब्रिटिश फैक्ट्री पर आक्रमण किया? तो जगह का नाम पूछ रहा है, तो उस जगह का नाम है कासिम बाजार। आंसर हो जाएगा सी, कासिम बाजार। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य अंग्रेजों के लिए कामधेनु था? कौन सा एक राज्य जो है अंग्रेजों के लिए कामधेनु था? तो उस राज्य का नाम बताना है, तो उस राज्य का नाम था अवध। आंसर हो जाएगा डी, अवध। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।